गाइस आज हम बात करेंगे आहूजा का न्यू एम्पलीफायर के बारे में, जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है और आप लोग देख चुके होंगे। और इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था और उस वीडियो में मैंने आप सभी को कोई आउटपुट नहीं बताया था, साथ ही प्राइस कितना बेस्ट ऑफ चला सकते हो और कब लॉन्च होगा आप सभी एरिया में, इस सब के बारे में उस वीडियो में नहीं बताया था। लेकिन आज के इस वीडियो में आप सभी को इस एम्पलीफायर के बारे में ए टू जेड जानकारी देने वाला हूं। जैसे कि इस एम्पलीफायर में आप लोग बेस एंड टॉप कितना चला सकते हैं, साथ ही इस एम्पलीफायर की प्राइस कितना होगा वो भी आपको पता चलेगा इस वीडियो में। और एक मेन चीज जो कि इसमें आपको कुछ नेगेटिव पॉइंट साथ ही बहुत सारा पॉजिटिव पॉइंट भी देखने को मिलेगा, लेकिन ज़्यादातर नेगेटिव पॉइंट ही मुझे लगा। तो क्या क्या आपको देखने को मिलेगा मैं सारा कुछ इस वीडियो में फुल्ली डिटेल के साथ बताने वाला हूं। तो प्लीज वीडियो लास्ट तक जो देखेगा, आपको इसी प्रकार कोई भी सवाल है कमेंट कीजिए, मैं उसके हिसाब से जरूर वीडियो बनाऊंगा। मैं हमेशा वीडियो भी बनाता हूं। तो चलिए इस वीडियो तो शुरू करते हैं। तो जैसे आप सभी को एम्पलीफायर दिनों मिल जाता है और ये एम्पलीफायर लगभग आप लोग देख चुके होंगे, क्योंकि इससे पहले मैंने वीडियो बना चुका हूं। अगर आप लोग नहीं देखे तो आप लोग जाकर देख सकते हैं, या फिर इस वीडियो में आपको फुल्ली जानकारी मिल जाएगा। तो सबसे पहले बात करूंगा, देखिए ये एम्पलीफायर आपका क्लास डी का एम्पलीफायर है, मतलब सबसे बड़ा चेंजिंग आहूजा ने इस बार किया है, जो कि क्लास डी का एम्पलीफायर मतलब लॉन्च किया है। मतलब आहूजा का जितना भी पहले एम्पलीफायर है सभी एम्पलीफायर क्लास एच या फिर क्लास ए बी में लॉन्च किया था, मतलब अभी चल रहा है जो अभी, तो वो अलग बात है। लेकिन अब आहूजा ने बहुत ही बड़ा मतलब चेंजिंग किया है इस एम्पलीफायर में, जो कि क्लास डी में लॉन्च किया है। और इस एम्पलीफायर की और भी खासियत की बात करूं तो देखिए इस एम्पलीफायर की वेट बहुत ही आपको कम दिनों मिलेगा, मतलब दूसरे एम्पलीफायर के मुकाबले मतलब कंपेयर करेंगे तो इस एम्पलीफायर की वेट बहुत ही कम आपको दिनों मिलेगा। जैसे आप लोग जानते होंगे क्लास डी का जितना भी एम्पलीफायर आता है सभी एम्पलीफायर का वेट बहुत ही कम आपको दिनों मिलेगा। तो उसी तरह इस एम्पलीफायर के भी वेट बहुत ही कम ही आपको दिनों मिलेगा। तो कितना ये अप्रोक्स मतलब इसका नेट वेट दिया है जो कि इक्कीस पॉइंट पचास किलो वेट दिनों मिलेगा, अप्रोक्स नहीं इतना इसका वेट दिया है। तो आप लोग समझ सकते हैं बहुत ही कम इसका वेट है दूसरा एम्पलीफायर के कंपेयर में। चलिए अब बात करूंगा इस एम्पलीफायर की आउटपुट आपको क्या क्या दिनों मिलेगा, मतलब किस तरह आपको आउटपुट दिनों मिलेगा। तो सबसे पहले बात करूंगा इसका दोनों चैनल में एटम पर प्रोवाइड करने वाला आउटपुट। तो देखिए इसमें आपको आउटपुट जो कि तेरह सौ पचास प्लस तेरह सौ पचास दोनों चैनल में आपको दिनों मिलेगा। वहीं पर बात करूंगा फोरम पर, तो फोरम पर इसमें आपको चौबीस सौ प्लस चौबीस वोल्टेज पर चैनल इसमें आउटपुट प्रोवाइड करेगा जो कि दोनों चैनल में। और साथ ही इसका बात करूंगा जो कि टूम पर, तो टूम पर देखिए यहाँ पर रिकमेंड नहीं करता है, तो इसमें कोई भी ऑप्शन भी नहीं दिया, मतलब कोई भी आउटपुट इसमें मेंशन नहीं किया है। तो सिंपल इसमें आप लोग टूम में नहीं चला सकते कोई भी टॉप वगैरह, मतलब चार स्पीकर आप लोग नहीं चला सकते हैं। अगर चलाना है तो इसमें आपको ओनली बेस ही चलाना पड़ेगा, जो कि एम्पलीफायर का यही कहना है। चलिए अब बात करूंगा एम्पलीफायर में और भी क्या क्या ऑप्शन देने मिलेगा। ऑप्शन की बात करूं, देखिए इस एम्पलीफायर में बीज मोड का कोई भी ऑप्शन नहीं देने मिलेगा, मतलब बीज मोड इसमें हटा दिया है। आप लोग जानते होंगे जितना भी आहूजा एम्पलीफायर आता है सभी एम्पलीफायर में आपको बीज मोड ऑप्शन देखने को मिलता था, लेकिन इस एम्पलीफायर में कोई भी ऑप्शन आपको नहीं देखने को मिलेगा, तो आप लोग बीज मोड का लाभ नहीं उठा सकते सिंपली। और चले आगे बात करूंगा इस एम्पलीफायर का लो पास फिल्टर के बारे में। तो देखिए इस एम्पलीफायर में आपको दोनों चैनल में अलग अलग लो पास फिल्टर ऑप्शन देने को मिल जाएगा। और इसमें आपको ऑप्शन देने को मिलेगा जो कि अस्सी बाई एक सौ बीस हर्ट्ज का लो पास फिल्टर, तो इसमें आपको सेलेक्ट करके आप लोग इसे यूज कर सकते हैं। और चलिए बात करूंगा इस एम्पलीफायर की डेमोटर आपको कितना दिन मिलेगा। तो देखिए आहूजा ने इस बार बहुत ही बड़ा अपडेट मान सकते हैं जो कि डेमोटर के लिए, मतलब डेमोटर को बहुत ही अपग्रेड कर दिया है जो कि इस बार। तो कितना आपको दिनों मिलेगा इस एम्पलीफायर में, देखिए इस एम्पलीफायर में अब आपको एक हज़ार आपको डेमोटर दिनों मिलेगा, मतलब जितना भी एम्पलीफायर पहले आता है सभी एम्पलीफायर में आपको ओनली चार सौ आपको डेमोटर दिनों मिलता था, लेकिन अब इसमें आपको बहुत ही बड़ा चेंज जो कि दिनों मिलेगा जो कि एक हज़ार का डेमोटा, तो काफ़ी बढ़िया है बेस के लिए। और चले अब बात करूंगा इस एम्पलीफायर में आप लोग बेस एंड टॉप कितना चला सकते हैं, साथ ही कितना वोल्टेज का चलाएंगे जो कि इस एम्पलीफायर में बेस्ट हो। तो जैसे मैं आप सभी को अभी बताया कि इस एम्पलीफायर में आप लोग टॉप नहीं चला सकते, तो ऐसा नहीं कि आप लोग टॉप बिल्कुल नहीं चला सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जी हाँ, आप लोग टॉप भी चला सकते हैं, साथ ही बेस भी चला सकते हैं, लेकिन कैसे चलाना है चलिए मैं आपको भी बता देता हूँ। सबसे पहले बात करूंगा, देखिए ये एम्पलीफायर आपका एट ओम में तेरह सौ पचास वोल्टेज पर चैनल ये आउटपुट प्रोवाइड करता है। तो इस आउटपुट के हिसाब से आप लोग लगभग तेरह सौ वोल्टेज का एक एक सिंगल बेस पर चैनल यूज कर सकते हैं, ये आराम से चला सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप लोग सोच रहे हैं इससे ज़्यादा वोल्टेज का, तो जी हाँ, इसमें अगर आप लोग चलाना चाहेंगे जो कि लगभग चौदह सौ वोल्टेज का कोई बेस आता है तो आप लोग यूज कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट आप लोग पंद्रह सौ वोल्टेज का भी बेस चलाएंगे तो भी चला सकता है। ये एम्पलीफायर काफ़ी बढ़िया से चला लेगा, उतना दिक्कत नहीं आएगा। तो आप लोग चाहेंगे तो पंद्रह सौ वोल्टेज का भी चला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बेस्ट होगा तेरह सौ वोल्टेज का ही आप लोग यूज कीजिएगा। चलिए अब बात करूंगा जो कि दो बेस, तो देखिए दो बेस के लिए बेस्ट होगा जो कि आप लोग बारह सौ बारह सौ वोल्टेज का चलाइए, काफ़ी मस्त चलेगा। या फिर आहूजा का तेरह सौ वोल्टेज का भी स्पीकर आता है बेस स्पीकर, तो आप उसे भी लेकर आप लोग दो दो बेस यूज कर सकते हैं। या फिर डायरेक्ट आप लोग आहूजा का एस डब्ल्यू एक्स छब्बीस जो डुअल बेस आता है उसे भी आप लोग एक एक बेस पर चैनल यूज कर सकते हैं, ये काफ़ी बढ़िया होगा और ये भी चला सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। और अब बात करूंगा इस एम्पलीफायर में आप लोग टॉप कितना चला सकते हैं, तो ऐसे में आप लोग चार टॉप तो नहीं चला सकते, लेकिन इसमें अगर आप लोग चलाना चाहेंगे तो एक एक टॉप बिल्कुल चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो कि फोरम पर रन होगा तो आपका एक एक स्पीकर लगभग बारह सौ का होना चाहिए। जैसे कि अगर स्पीकर लगाना चाहेंगे तो एडोटन का या फिर प्योडो का भी बारह सौ के स्पीकर आता है, तो उन सब स्पीकर को आप लोग यूज कर सकते हैं एक एक टॉप के अंदर। मतलब आपका एक टॉप चौबीस सौ का होना चाहिए लगभग, तभी आपके लिए बेस्ट होगा और ये आराम से चला लेगा, जो कि फोरम के हिसाब से काफ़ी बढ़िया होगा। तो अगर आप लोग टॉप या बेस चलाना चाहेंगे तो इस प्रकार से आप लोग चला सकते हैं। तो अभी तक मैं जितना भी पॉइंट बताया हूँ इस एम्पलीफायर के बारे में, सभी पॉइंट पॉजिटिव पॉइंट ही था। चलिए अब बात करूंगा इस एम्पलीफायर के बारे में कुछ नेगेटिव पॉइंट जो कि आप सबको सुनना बहुत जरूरी है और आप लोग खुद कहेंगे इसमें कुछ चेंज होना चाहिए फिर नहीं होना चाहिए। चलिए मैं आप सबको एक एक करके बताता हूँ। तो चलिए देखिए सबसे पहला पॉइंट की बात करूँ, इस एम्पलीफायर में मुझे बहुत ही उम्मीद था कि इस बार आहूजा बहुत ही पावरफुल एम्पलीफायर लॉन्च करेगा, लेकिन मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लगा, क्योंकि जो मैं कल का वाला वीडियो बनाया था उसमें मैंने बताया था कि ये एम्पलीफायर सभी एम्पलीफायर के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा वोल्टेज का होगा। मतलब आहूजा का जितना भी पहले वाला एम्पलीफायर है उन सभी एम्पलीफायर के मुकाबले मतलब काफ़ी पावरफुल होगा, मतलब वोल्टेज से काफ़ी ज़्यादा होगा। लेकिन ऐसा मुझे नहीं लगा, क्योंकि जैसे आप लोग जानते होंगे आहूजा का जो एल एक्स छः हज़ार एम्पलीफायर आता है उसका आउटपुट फोर ओम में छब्बीस वोल्टेज होता है और ये एम्पलीफायर जो कि चौबीस वोल्टेज प्रोवाइड करता है जो कि फोर ओम में, तो दोनों का कंपेयर करेंगे तो इसका ही नीचे आ रहा है मतलब वोल्टेज। तो मुझे उम्मीद था कि ये एम्पलीफायर मतलब सभी एम्पलीफायर के मुकाबले काफ़ी वोल्टेज का होगा, लेकिन ऐसा नहीं है जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो मुझे ये बहुत ही बड़ा नेगेटिव पॉइंट लगा और आप लोगों को क्या लगा कमेंट करके जरूर बताएगा। चलिए अब बात करूंगा इस एम्पलीफायर की प्राइस कितना होगा और आप सबके एरिया में कब तक देखने को मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले बात करूँ, देखिए ये एम्पलीफायर लॉन्च तो हो गया आहूजा की तरफ से, लेकिन आप सबके एरिया में लगभग एक से डेढ़ महीना तक आपको इंतजार करना पड़ेगा, तभी आप सबके एरिया में ये देखने को मिलेगा। लेकिन हो सकता है बहुत ही जल्द आप सबके एरिया में मिलेगा, करीब एक महीना तो कम से कम लगेगा लगेगा इसे आप सभी एरिया में आने तक। और चलिए अब बात करूंगा इस एम्पलीफायर की प्राइस कितना होगा। तो देखिए आहूजा की तरफ से कोई भी अनाउंसमेंट नहीं किया कि इस एम्पलीफायर की प्राइस इतना रखा है, कोई भी अभी तक जानकारी नहीं दिया है। लेकिन मैं आप सबको बता दूं इस एम्पलीफायर की प्राइस कितना होगा मेरे अंदाज से। तो देखिए ये एम्पलीफायर की प्राइस लगभग पचहत्तर हज़ार से अस्सी हज़ार तक होना चाहिए, इतना तक रखना चाहिए इस एम्पलीफायर की प्राइस, क्योंकि क्लास डी का है तो लगभग इतना तक हो ही सकता है। लेकिन इससे भी ज़्यादा अगर प्राइस रखेगा तो लगभग मेरे हिसाब से इस एम्पलीफायर को कोई भी ना खरीदे। लेकिन ये अप्रोक्स प्राइस है, देखते हैं कितना तक प्राइस रखेगा। आपको क्या लगता है इस एम्पलीफायर की प्राइस कितना होगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा, ताकि सभी भाइयों को भी पता लगे कि अप्रोक्स इतना तक होना चाहिए। तो बस वीडियो में ये तक। वीडियो कैसा लगा कमेंट और लाइक करके बताइए।